हे गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मैकनिकल पॉपटीस और मैट्रियल तब सबसे पहले हम यह जानते हैं कि मैकनिकल पॉपटीस क्या होता है यदि कोई बोडी में इस्ट्रेस लग रहा होता है और उस इस्ट्रेस लगने के दौरान जो बोडी बिहेबियर सो करता है that's behavior called the mechanical properties अब हमें ये mechanical properties जानना जरूरी क्यों है माल लीजी हम एक bridge form कर रहे हैं एक bridge का निर्मान कर रहे हैं तो उस bridge का निर्मान करने के दौरान हमें क्या लगेगा structures लगेंगे जैसे angle channel अब उस angle और channel का हम dimension कैसे determine करेंगे तो जब तक हम mechanical properties मालूम होगा तभी हम उस angle channel का कितना dimensions लगेगा उस angle channel का वो determine कर सकते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या हमारा strength तो strength हम कैसे define करते हैं it is defined as the maximum value of stress that a material can withstand without any failure मतलब कि कि एक body जो है material है वो कितना maximum stress जहल सकता है बीना तूटे बीना break किये वो कितना maximum stress जहल सकता है यदि हम कहते हैं कि कि किसी body का मैं इस्तियंद जादे है इसका मतलब यह हुआ कि वो body जो है जादा मैं इस्ट्रेस जो सकता है बीना तूटे है किसे कम है कि रहे तो DANS हर जाता है तो इस्ट्रेस ज्यादा है मतलब हम अधुरी high ले जल रहा है अधि-ड कि यह मन्हें एक सर्फी तो उसे में स्ने बॉमबार्ड कर रहा है तो क्या होगा इस surface में मेरा कि इंडेन प्रेंट य прогच चोटा-खोटा-इंडेन आ जायेगा चोटा-शोडा इंडेन ड़ोटाइं इस सर्फीस पे अब ये सर्फेस इस indentation go is penetration को कितना रशिस्ट कर रहा है that resistance called the hardness this condition क्या हुआ hardness is defined by a materials ability to resist various form of the formation in the intention and penetration यह हमारा हुआ hardness हम आगे देखते हैं आगे क्या है toughness toughness कैसे define करते हैं जब किसी बॉडी पे इंपेक्ट लोड लग रहा होता है तभी क्या होता है तभी वो बॉडी मेरा जो कितना इनर्जी एब्जॉर्ब करता है विफोर फ्रेक्चर मतलब क्या हुआ कि इसलिटिक रिजन और प्लास्टीक रिजन दोनों इंक्लूड है इसलिटाइलाश्टिक बनास्टिक बीशाइन डोनों में दि क्योंuvoshift में क्या सक्षार्फिस और घ्रियू to absorb energy before fracture अब resilience क्या होता है it is the ability of material to absorb energy when it is elastically deformed मतलब कि under the elastic region ही यह जब वो मेरा body कितना energy absorb करता है that's called the resilience वो plastic region जाने से पहले under the elastic region only कितना मेरा energy absorb करता है that's called the resilience अब क्या है elasticity elasticity किसे कहते हैं it is the property of material to regain its original shape after deformation when the external forces are removed जब मेरा किसी कोई material है उस पर हमाल लेज़े tensile force act कर रहा है अब तो क्या होगा वो elongate करेगा अब यदि हम जब वो external force कर देते हैं तो वो body वो material में जब original shape gain कर लेता है regain कर लेता है तो that's property called the elasticity और प्लास्टिसिटी यह ज़िसका अपोजीट है इसमें क्या होता है जब वो बार जब हम टेंसाइल force लगा तो आउगेट किया लेकिन जब हम उस टेंसाइल force को रिमूब किये तो वो क्या होता है वो original shape gain नहीं कर पाता है उसमें थोगा सा यदि वन मीटर का था मेरा था मेरा बोडी तो वो मेरा बोडी मालीजी आ गया इसको प्लास्टिशिटी मतलब कि वो परमानिक डिफोर्मेशन आ जाए रोसमें विदाउर बेकिंग और अप्चिरिंग दैट्स मेट्रियल कॉल्ड प्लास्टिशिटी और यह एलास्टिशिटी का एग्जेक्ट अपोजीट होता है अब डेक्टिलिटी किया है इट इस द यह लंबा वायर में हम उसको तब्दील कर सकते हैं डेस्ट एबलीटी कॉल देट्टिलिटी डेक्टिलिटी इस दिपापर्टी ओमेट्रियर इनेवलिंग इट्टू रॉन इंटु ए वायर विदी एप्लिकेस्ट आपकेंसाइल फोस अब एक बोडी का में मोर्ड टाइल क देट्टिलिटी के लिए अमले बिलेटी के या हुआ इसल एबलेटी ओप मैटाया तरह हथ ने यूड इंट टेंट एंट इस सीं एड़ एडेलेटीओ डीक वा की कोिए मैट्रियल है उसको हम कितना पतला सीथ मिए मुशे द्रॉक और साते कितना पतला सीट बना साथने कित याइभ ने किसी बॉडी के सर्फिस को कितने इज से कितने आसानी से मुझे कर सकते हैं ऑग्षा करने के बाद जो हमारा जो सर्फिस मिलेगा वह बहुती स्मूथ नीगए हैं गाउर्स पापटी कोलता है मसीनिबिटी मतलब कितना आसानी सोट कर सके उसको मसीन कर सके और उस को सरभेस का सुट्षिस का स्मूथनेस बहुत जादे होगा तो उस पापटी चुब कहते हम लोग मसीनिबिटी अब बिटेलनेस क्या हुआ इस दी पपटी ऑफ दे मैट्रियल कैसा पपटी है जो की की फ्रैक्चर कर जाता है विडाउट एप्रीशी वल्डी फॉमेशन मतलब की जैसे हम इस्ट्रेस इस्ट्रीन डियाग्राम देखते हैं तो उसमें चोंड इस्ट्रेस इस्ट्रीन करफ बनाएंगे बिट्रल मेट्रियल का तो वह कैसा बनेगा पहले ये इस्ट्रेट लैंड फिर वो क्या कर्व जो बनेगा तो यह इंद यह मैं Elastic limit है तो यह Fracture Fracture Point इसका यह होगा यह जो रीजन है यह बहुत close होगा तो क्या हुआ हमारा विदाउट any much deformation ज्यादा deformation नहीं होड़ा है उसके बाद तुरंथ वो ब्रेक कर जा रहा है it is material when material breaks it is when a material breaks suddenly under stress without exhibiting much deformation or changes in dimension and that's called the bitterness कि बिना ज्यादे deformation का वो तुरंथ ही ब्रेक कर जा रहा है and that's called the bitterness a fatigue किया हुआ the amount of cycles a material can withstand under fluctuating stress upon reaching failure मतलब कि यह देख लिए सिंपल फासा में एक पैन है अब पैन को break करने क्लिका करेंगे हम उसमें श्याक्लिक रोड़ लगाएंगे मतलब की उपर निचे से करेंगे मतलब कि क्या वा मैंनिचूड और डारेक्शन दोनो चेंज हो रहा होगा उस्पेन का अब तो कितनी साइकल बाद वो पना पैन बेकर जाएगा that measurement of cycle is called the fatigue दिखिए यहां पर क्या लिखा लिखाएंगा फटीग रिफर्स तो फेलियर और कितने साइकल के बाद को मेरा पेन ब्रेक कर जाएगा that's the measurement of the cycle called the fatigue अब stiffness क्या होता है a material's ability to resist significant elastic deformation while loading मतलब कि एक material कितना resist कर रहा है deformation को यदि मेरा एक body है हम उसमें tensile force लगा रहे हैं यदि हम tensile force लगा रहे हैं वो बहुत जाले tensile force लगने के बाद बहुत कम elongate करता है तो मतलब क्या हुआ कि यह body जो है यह body जो मेरा बहुत ज़्यादा stiff है यदि वो ज़्यादा elongate कर जाए तो इसका मतलब क्या हुआ body कम stiff है तो a material's ability to resist significant elastic deformation while loading मतलब कि वो elongation को deformation को कितना resist कर रहा है and that's the properties called stiffness अब हम देखते है क्रीप क्या होता है क्रीप को हम आसांग भासा में ऐसे समझ सकते हैं कि यदि एक मेरा bed है कोई एक bed है उस पर हम क्या कि हेवी पत्थर रख दिए एक heavy brick या पत्थर रख दिए इस bed पे अब हम एक दो दिन बाद आके देखेंगे तो क्या होगा इस bed में कोई deformation नहीं आएगा इस bed में कोई deformation नहीं आएगा लेकिन वही जह हम कुछ साल बाद आएंगे तो क्या देखेंगे यह band जो है बेट जो है ऐसे band कर चुका है क्या कर चुका है अब देखिए जहां क्या लिखा हुआ है इस slow and gradual deformation of materials under a certain applied load the slow or gradual deformation होता है under certain applied load that's called the creep अब ये creep जो है time and temperature dependent क्या है time and temperature dependent क्यों time dependent क्यों एक दिन बाद आके देखेंगे तो उसमें क्या था ज्यादा सो डिफॉर्मस आया ही नहीं था नेक्जिबल deformation था लेकिन वहीं हम एक साल बाद आके देखेंगे तो क्या था वह बैट जो है इसे बैंड कर चुका था तो मतलब ये time dependent है और temperature dependent कैसे है कि उस वह उस रूम का ये टेंपेचर रूम टेंपेचर से जादे रहता कुछ हाई रहता तो बैंड जो करता वो जल्दी बैंड कर जाता है इसलिए ये टेंपेचर डिपाइंट है तो तो धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए आप इस वीडियो का पीडियेव डिस्क्रेशन में दियेगे लिंक से प्राप कर सकते हैं